आज से करीब 20 साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक सपना देखा था। मिशन था गुजरात को वाइब्रेंट बनाना। गुजरात में मोदी ने वो मॉडल लागू किया जिसे देश गुजरात मॉडल के रूप में जानता है। मोदी के इस गुजरात मॉडल को दुनिया वाइब्रेंट गुजरात के नाम से जानती है। आज पीएम मोदी अपने उसी वाइब्रेंट गुजरात के दौरे पर थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने सबसे पहले ड्रीम प्रोजेक्ट वाइब्रेंट गुजरात के 20 साल पूरे होने के मौके पर आयोजित हुए कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचे। वाइब्रेंट गुजरात के 20 साल पूरे होने के मौके पर जश्न का ये कार्यक्रम अहमदाबाद की साइंस सिटी में आयोजित हुआ। इसमें उद्योग संघों, व्यापार और वाणिज्य क्षेत्र की प्रमुख हस्तियों के अलावा यंग एंटरप्रेन्योर, उच्च और तकनीकी शिक्षा यूनिवर्सिटी के छात्र भी शामिल हुए। नरेंद्र मोदी ने गुजरात रहते हुए साल 2003 में Vibrant Gujarat Global Summit की शुरुआत की थी। इसके बाद से कारोबारियों का ये मेला हर दो साल में अहमदाबाद में लगता है। Vibrant Gujarat Global Summit से राज्य में हर साल हजारों करोड़ का निवेश आता है। Vibrant Gujarat Summit के अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्य को हजारों करोड़ की सौगात भी दी। 2019 के बाद कोरोना की वजह से इस वाइब्रेंट गुजरात का समिट नहीं हो पाया, लेकिन 28 सितंबर को इस समिट के 20 साल पूरे हो गए। लेकिन 28 सितंबर को इस समिट के 20 साल पूरे हो रहे हैं। Vibrant Gujarat Summit के दो दशक पूरे होने के जश्न के बाद, लेकिन 28 सितंबर को इस समिट के 20 साल पूरे हो रहे हैं।
बीस साल पहले हमने एक छोटा सा बीज बोया था। आज वो इतना विशाल और बृहद वाइब्रेंट वटवृक्ष बन गया है। Vibrant Gujarat Summit के 20 साल पूरे होने पर आज आपके बीच आकर मुझे बेहद खुशी हो रही है। मुझे याद है बरसों पहले मैंने एक बार कहा था, वाइब्रेंट गुजरात ये सिर्फ ब्रांडिंग का आयोजन भर नहीं है, बल्कि इससे बढ़कर बॉन्डिंग का आयोजन है। दुनिया के लिए।